आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Redmi या फिर MI के फ़ोन में Keyboard Change कैसे कर सकते हैं, या फिर अगर आप कीबोर्ड पर अपना फ़ोटो लगाना चाहते हैं तो कैसे लगा सकते हैं। आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो आप यहाँ पर अपने फ़ोन में इसके लिए सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए और एक ऑप्शन आएगा एडिशनल सेटिंग्स, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आप देख सकते हैं लैंग्वेज एंड इनपुट। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलेगा तो सेटिंग्स में ऊपर आप सर्च पर क्लिक करके इस ऑप्शन को सर्च कर सकते हैं। तो जैसे कि एडिशनल सेटिंग्स में जाकर हम लैंग्वेज एंड इनपुट पर क्लिक करते हैं। अब क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आप देख सकते हैं करंट कीबोर्ड और एक ऑप्शन आपको मिलेगा नीचे मैनेज कीबोर्ड, इस पर आप क्लिक करिए। अब आपका यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट जी बोर्ड सेलेक्ट होगा, अगर नहीं है तो आप जी बोर्ड पर इस टाइप से क्लिक करिए और वो सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आप जी बोर्ड पर इस टाइप से क्लिक करिए, अब आपके सामने इसकी सेटिंग्स करने का ऑप्शन आ जाएगा। अब एक ऑप्शन आप देख सकते हैं यहाँ पर थीम, थीम ऑप्शन पर क्लिक करिए और यहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हैं कीबोर्ड का। कलर पर क्लिक करके यहाँ पर की बॉर्डर्स को अप्लाई करना है या फिर नहीं वो सेलेक्ट करिए और उसके बाद नीचे अप्लाई पर क्लिक करके आपका वो कीबोर्ड सेट हो जाएगा। अपनी फ़ोटो अगर आपको लगानी है तो माय थीम्स पर क्लिक करिए। उसके बाद जो आपको फ़ोटो सेट करनी है यहाँ पर आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी, जो फ़ोटो आपको लगानी है उस पर क्लिक कर दीजिए। एग्जाम्पल के लिए ये फ़ोटो हमने सेलेक्ट कर ली है, यहाँ पर इसका एरिया सेलेक्ट करेंगे, कौन सा पार्ट आपको लगाना है फ़ोटो का, और उसके बाद नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करिए। अब उसके बाद आप देख सकते हैं डन का ऑप्शन आ जाएगा, डन पर क्लिक कर दीजिए। की बॉर्डर्स अप्लाई करने हैं या फिर नहीं, यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद अप्लाई पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका Keyboard Change हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कीबोर्ड हमारा चेंज हो चुका है और इस टाइप से आप Keyboard Change कर सकते हैं अपने Redmi या फिर MI के फ़ोन में। अगर आपको कोई कलर सेट करना है तो कलर सेट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस टाइप से वो चेंज हो जाएगा। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।